नमस्ते बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे दक्षता अभ्यास 1 और ये कक्षा 7 की गणित की इकाई 1 परिमेय संख्याओं से ली गई है। तो दोस्तों देर किस बात की, चलते हैं और शुरू करते हैं आज की एक्सरसाइज। तो बच्चों इसमें मेरा पहला प्रश्न दिया गया है कि इस प्रश्न के प्रत्येक खंड में उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से केवल एक विकल्प सही है। सही उत्तर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। ये बच्चों बहुविकल्पी प्रश्न है और इसमें चार ऑप्शन दिए गए होते हैं। एक प्रश्न होता है और उसके चार ऑप्शन होते हैं, उसमें से कोई एक ऑप्शन सही होता है, तीन गलत होते हैं। तो जो सही है उसको हमें बताना है। तो पहला है कि परिमेय संख्या के समतुल्य परिमेय संख्याएं कितनी होती हैं, यानी किसी एक परिमेय संख्या के बराबर कितनी और परिमेय संख्या हो सकती है। तो बच्चों इसका सही आंसर है अनंत। और वो क्यों, जैसे कोई संख्या हमने ले ली एक बटे दो, तो इसमें हम दो का गुणा कर दें तो ये हमारी हो जाएगी दो बटे चार, ये भी इसके बराबर है। फिर इसमें दो का गुणा कर दें तो दो दूनी चार बटे आठ, ये भी हमारी इसके बराबर है। और इसी तरीके से हम गुणा करते चले जाएंगे, संख्याएं मिलती चली जाएंगी। ठीक है, खा प्रश्न है कि परिमेय संख्या माइनस सोलह बटे अस्सी का सरलतम रूप है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे माइनस सोलह बटे अस्सी, और ये किसके पहाड़े में है, सोलह के, सोलह एकम सोलह, सोलह पंजे अस्सी, और ये माइनस चिन्ह, तो ये हमारा क्या आ गया, माइनस एक बटे पाँच। अब देखो इसमें कौन सा है, ये तो है नहीं, ये वाला है तीसरा, तो ये हमारा तीसरा ऑप्शन सही है। ठीक है, आगे वाला प्रश्न देखते हैं, वो है परिमेय संख्या चालीस बटे माइनस पच्चीस का सरलतम रूप। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं चालीस बटे माइनस पच्चीस, और ये दोनों संख्याएं आती हैं पाँच की टेबल में, तो पाँच अट्ठे चालीस और पचम पच्चीस, और ये माइनस चिन्ह जो है वो माइनस चिन्ह आ जाएगा। तो आठ बटे माइनस पाँच देखो इसमें कहाँ पे है, तो देखो आठ बटे पच्चीस होगा नहीं, सोलह बटे माइनस पाँच होगा नहीं, आठ बटे पच्चीस होगा नहीं, यहाँ पे है माइनस आठ बटे पाँच। अब देखो माइनस चिन्ह जो है वो कहीं भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, ऊपर भी हो सकता है, कुल मिला के एक ही माइनस चिन्ह होना चाहिए। तो ये मेरा माइनस आठ बटे पाँच हमारा सही आंसर है। ठीक है, लास्ट में देखते हैं दो असमान परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती हैं। तो देखो दोस्तों, जैसे ये लाइन है और एक हमारी परिमेय संख्या यहाँ है, एक हमारी परिमेय संख्या यहाँ है, तो दो परिमेय संख्याओं के बीच में हमारी अनंत परिमेय संख्याएं निकल सकती हैं। कितनी परिमेय संख्याएं होती हैं, अनंत। तो वही आंसर हो जाएगा, दस भी नहीं, बीस भी नहीं, एक सौ ग्यारह भी नहीं, बचा आंसर हमारा अनंत। तो इसमें हमारा ये तीसरा ऑप्शन सही है। तो बच्चों इस प्रकार से देखा आपने कि प्रश्न नंबर एक हमारा जो बहुविकल्पी प्रश्न था वो कंप्लीट हुआ। I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा। तो अब हम लोग चलते हैं प्रश्न नंबर दो पर।
तो बच्चों हमारा यहाँ पर दूसरा प्रश्न है कि निम्नांकित कथनों में सत्य और असत्य बताइए। अब यहाँ पे हमें सत्य और असत्य बताना है, ठीक है, कौन सही है कौन गलत है। तो पहला लिखा है समान परिमेय संख्याओं के सरलतम रूप समान होते हैं। ये हमारा सही लिखा है क्योंकि जब परिमेय संख्या बराबर होगी तो उसका सरलतम रूप भी समान होगा। दूसरा है कि माइनस सात बटे माइनस ग्यारह धन परिमेय संख्या है। तो यहाँ पे ये देखो माइनस सात बटे माइनस ग्यारह हमारा लिखा हुआ है, माइनस से माइनस कट जाएगा तो क्या बचेगा सात बटे ग्यारह। अब ये बताओ ये हमारी धन में है कि ऋण में है? धन में है, तो ऑब्वियसली ये कैसी संख्या होगी, धन परिमेय संख्या होगी। इसका मतलब ये भी हमारा सत्य है, ठीक है। आगे देखो चार बटे माइनस नौ धन परिमेय संख्या है। यहाँ पे प्लस माइनस क्या होगा, माइनस का चिन्ह होगा, तो ये प्लस चार बटे माइनस नौ ये कुल मिला के हमारा होगा माइनस चार बटे नौ। प्लस तो प्लस है, अगर दो माइनस होते तो प्लस हो जाता, ठीक है। तो ये हमारा निगेटिव है, ऋणात्मक संख्या है, यहाँ पे लिखा है धन परिमेय संख्या है, इसका मतलब ये हमारा असत्य हो जाएगा, ठीक है। समझ गए आप लोग। अब देखो आगे, आगे दिया गया है तीन बटे माइनस ग्यारह और माइनस तीन बटे ग्यारह समान है। तो बच्चों ये हमारा वास्तव में बिल्कुल समान है क्योंकि यहाँ पे माइनस चिन्ह नीचे है, यहाँ पे माइनस चिन्ह ऊपर है, ठीक है। तो ये भी समान है, इसका मतलब ये भी हमारा सत्य हुआ। आगे देखो, आगे है एक बटे दो, दो बटे चार और तीन बटे छः एक ही परिमेय संख्या के विभिन्न रूप हैं। बिल्कुल सही लिखा है। देखो एक बटे दो में अगर हम दो का गुणा कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा दो बटे चार, ठीक है। उसी प्रकार एक बटे दो में अगर हम तीन का गुणा कर देंगे तो ये ऊपर नीचे तो तीन एकम तीन बटे तीन दूनी छः, तो ये भी हमारा एक बटे दो का ही दूसरा रूप है। तो एक बटे दो से ही हमारा दो बटे चार आया जब दो का गुणा किया। उसी प्रकार एक बटे दो में जब तीन का गुणा किया तो तीन बटे छः आया, और इसी प्रकार से आगे संख्याएं हमें मिलती जाएंगी। तो इसका मतलब ये है कि ये भी हमारा जो है एक ही परिमेय संख्या के विभिन्न रूप है, ये हमारा सत्य हुआ, ठीक है। आगे लिखा है कि माइनस एक बटे माइनस तीन, माइनस दो बटे माइनस छः, माइनस तीन बटे माइनस नौ विभिन्न परिमेय संख्याएं हैं। तो देखो यहाँ पे ये गलत लिखा है। क्यों गलत लिखा है? क्योंकि यहाँ पे अगर हम दो से भाग दे दें तो दो एकम दो दुत्ती छः, यहाँ पे तीन से भाग दे दें तो तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, ये भी माइनस एक बटे माइनस तीन, ये भी माइनस एक बटे माइनस तीन, ये भी माइनस एक बटे माइनस तीन, इसका मतलब ये सभी समान हैं, तो इसलिए हमारा ये कथन असत्य हो गया, ठीक है। अब आगे देखो दिया गया है कि माइनस चार बटे माइनस पाँच और चार बटे पाँच समान है। तो यहाँ पे भी देखो जैसे ऊपर एक प्रश्न हमने किया था पहला, तो इसमें माइनस चिन्ह कट जाएंगे तो चार बटे पाँच और चार बटे पाँच ही रहेगा, इसका मतलब ये भी हमारा सत्य है, ठीक है।
आगे देखो, सभी पूर्णांक परिमेय संख्याएं हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल सही लिखा है कि जितने भी पूर्णांक होते हैं, जैसे पूर्णांक दो है तो दो बटे एक हो गया, अंश बटे हर में हो गया। जैसे पूर्णांक तीन है तो तीन बटे एक हो गया, ये भी अंश बटे हर में हो गया। तो ये बिल्कुल सही लिखा है कि सभी पूर्णांक जो है परिमेय संख्याएं होती हैं। ठीक है, आगे देखो, तो आगे हमारा है कि सभी परिमेय संख्याएं पूर्णांक होती हैं। तो ये हमारा गलत लिखा हुआ, क्यों? जैसे परिमेय संख्या तीन बटे पाँच है तो ये क्या हमारी पूर्णांक हुई? पूर्णांक नहीं हुई। इसलिए सभी परिमेय संख्याएं पूर्णांक नहीं होती हैं और ये इसमें गलत लिखा है, ये है हमारा असत्य। आगे देखो, जीरो बटे पाँच और जीरो बटे माइनस तीन समान परिमेय संख्याएं नहीं है, ये भी गलत लिखा है। जीरो में किसी का भी भाग जाएगा, ये भी जीरो आएगा, और यहाँ भी जीरो में किसी का भाग जाएगा, ये भी जीरो आएगा। दोनों जीरो हैं तो ये दोनों समान हैं, यहाँ पे कह रहा है समान नहीं है, तो ये भी हमारा असत्य हुआ। ठीक है, अब लास्ट है, दो असमान परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। अभी भी आपको हमने बताया था, अगर दो परिमेय संख्याएं हैं तो उनके बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती ही हैं। इसका मतलब ये हमारा सत्य दिया गया है। तो इस प्रकार से हमारा प्रश्न नंबर दो जो कि सत्य और असत्य से संबंधित था कंप्लीट हुआ। I hope कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर तीन पर। तो बच्चों यहाँ पर हमारा तीसरा प्रश्न दिया गया है कि निम्नांकित परिमेय संख्याओं को अवरोही क्रम में लिखिए। कुछ परिमेय संख्याएं दी गई हैं और इनको अवरोही क्रम में लिखना है। आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ते हुए क्रम में और अवरोही क्रम का मतलब होता है घटते हुए क्रम में। तो उसमें लिखने के लिए सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये जो संख्याएं हैं इनके हर हमें बराबर करने हैं। यहाँ पे हर बराबर नहीं है। सीधा सा आप एक ये समझो कि अगर हम चार बच्चों की लंबाई नाप रहे हैं तो ज़रूरी है कि वो लोग एक निश्चित समतल स्थान पे खड़े हों। ऐसा नहीं कि पहला बच्चा यहाँ खड़ा है, दूसरा यहाँ पे खड़ा है, तीसरा यहाँ पे खड़ा है स्टूल रख के, चौथा यहाँ से खड़ा है, तो हम लोग ऐसे लंबाई नहीं नाप सकते। तो इसीलिए इसी को आप माइंड में रख लें कि हर बराबर होगा तभी हमें पता चल पाएगा कि कौन परिमेय संख्या बड़ी है, कौन परिमेय संख्या छोटी है। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले हम एलसीएम लेंगे, लासा लेंगे, और ये आपने कक्षा पाँच में पढ़ा है। हर की संख्या एक हमारी है पाँच, दूसरी है सात, तीसरी है नौ और चौथी है छः। इसके गुणनखंड करेंगे तो पाँच एकम पाँच, सात के सात एकम सात, नौ के होते हैं तीन गुणे तीन, तीन त्रिका नौ। तो ये संख्या जो ऊपर होती है उसके नीचे वही संख्या लिखते हैं। छः को लिखेंगे दुत्ती छः यानी तीन गुणे दो। ठीक है, इस तरीके से हमने इनको लिख लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, सभी को नीचे ले आएंगे। पाँच, एक सात तीन तीन दो, आपस में इन सबका कर देंगे गुणा। ठीक है, तो पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस तिया पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस तिया एक सौ पाँच, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच तिया तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह दूनी छः सौ तीस। ठीक है, तो जब हमारे पास लासा निकल के आ गया, अब हम क्या करेंगे, सभी संख्याओं का हर हमें इतना लाना है। तो देखो इसमें क्या करेंगे, दो बटे पाँच में हम कितने का गुणा करेंगे, यहाँ पे पाँच है, ठीक है, तो पाँच का हम इसमें दे देंगे भाग, तो पाँच एकम पाँच बचा एक, एक और तीन तेरह होगा, पाँच दूनी दस, तीन बचे पाँच छक्का तीस, एक सौ छब्बीस आया। या फिर क्या करो, पाँच को हम लोग बंद कर लो, फिर देखो कितना बचा, सात तिया इक्कीस, इक्कीस तिया तिरसठ, तिरसठ दूनी एक सौ छब्बीस। तो एक सौ छब्बीस का गुणा हम ऊपर कर देंगे और एक सौ छब्बीस का गुणा हम नीचे कर देंगे। ठीक है, अब हमारा यहाँ पे है सात, तो सात का हम भाग दे देंगे इसमें, सात निम तिरसठ और ये जीरो नब्बे, तो यानी नब्बे का गुणा हम इसमें ऊपर करेंगे, नब्बे का गुणा नीचे करेंगे। ठीक है, अब नौ का भाग दे देंगे तिरसठ में, तो नौ छक्का चौवन, नौ सत्ते तिरसठ और ये जीरो सत्तर आ गया, तो सत्तर का गुणा हम ऊपर कर देंगे, सत्तर का गुणा हम नीचे कर देंगे। यहाँ पे है छः, तो छः एकम छः, तीन में जाएगा नहीं, छः पंचे तीस, तो यहाँ पे एक सौ पाँच का गुणा हम ऊपर कर देंगे और एक सौ पाँच का गुणा हम नीचे कर देंगे। ठीक है, इत, इतना समझ में आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, ऊपर गुणा कर दो उनके, तो छः दूनी बारह की दो हासिल लगा, एक दो दूनी चार और एक पाँच और दो एकम दो बटे वही नीचे गुणा करेंगे तो छः सौ तीस आएगा। इधर जीरो का जीरो, नौ चौको छत्तीस, तीन सौ साठ बटे छः सौ तीस, इधर पाँच सत्ते पैंतीस, तीन सौ पचास बटे नौ सत्ते तिरसठ, छः सौ तीस, इधर एक का गुणा एक सौ पाँच में यानी एक सौ पाँच बटे छः सौ तीस। ये संख्याएं आ गई। अब हमें इन संख्याओं को घटते हुए क्रम में लिखना है, यानी सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या, तो अंश किसका सबसे बड़ा है, दो सौ, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ है सबसे बड़ा, तो इसको हम पहले लिख देंगे। अब लिख देंगे अवरोही क्रम, तो ये हो जाएगा तीन सौ साठ बटे छः सौ तीस। उसके बाद उससे छोटा, तीन सौ साठ से छोटा है तीन सौ पचास, तीन सौ पचास बटे छः सौ तीस। उसके बाद उससे छोटा है हमारा दो सौ बावन, तो दो सौ बावन बटे छः सौ तीस। और उसके बाद सबसे छोटा लास्ट वाली संख्या एक सौ पाँच बटे छः सौ तीस। अब ये संख्या हमारी प्रश्न में तो थी नहीं, तो प्रश्न में तीन सौ साठ के संख्या कौन सी थी, चार बटे सात, तो इसको लिख लेंगे चार बटे सात। तीन सौ पचास वाली पाँच बटे नौ, दो सौ बावन वाली दो बटे पाँच और अंत में एक सौ पाँच अंश जिसका है वो संख्या थी एक बटे छः। तो आपने देखा इस प्रकार से हमने दी गई संख्याओं को अवरोही क्रम में लिख दिया है। I hope कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। अब हम लोग इसके आगे वाले प्रश्न पे चलते हैं। तो बच्चों हमारा यहाँ पर अगला प्रश्न दिया गया है खा नंबर माइनस चार बटे ग्यारह, एक बटे माइनस तीन, माइनस पाँच बटे सात और माइनस तीन बटे चार। इनको भी हम लोगों को अवरोही क्रम में लिखना है। तो वही काम फिर से करेंगे। हम क्या लेंगे सबसे पहले लासा लेने पर, तो जो भी संख्याएं हर हर में दी गई हैं उनका हम लोग लासा ले लेंगे। तो पहली संख्या है ग्यारह, उसके बाद है तीन, उसके बाद है सात और उसके बाद है चार। माइनस चिन्ह हमने नहीं देखा, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा ग्यारह एकम ग्यारह, ये हो जाएगा तीन एकम तीन, ये हो जाएगा सात एकम सात, चार हमारा हो जाएगा दो दूनी चार। इनको सबको हम नीचे लिख देंगे ग्यारह गुणे एक और कर देंगे आपस में गुणा, सात गुणे दो गुणे दो, ठीक है। सभी को नीचे लिख दिया, गुणा कर दो तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस, तैंतीस सत्ते सात तिया इक्कीस की एक हासिल लगा दो, सात तिया इक्कीस और दो तेईस, दो सौ इकतीस में गुणे दो, दो एकम दो, तीन दूनी छः, दो दूनी चार, अब उसमें भी गुणा दो, दो दूनी चार, छः दूनी बारह, चार दूनी आठ और एक नौ, तो ये हमारा आया नौ सौ चौबीस, ठीक है। समझ गए आप लोग। अब हमें हर में यही संख्या लानी है नौ सौ चौबीस। तो देखो इधर हमारा था माइनस चार बटे ग्यारह, अब ग्यारह में हम कितने का गुणा करें जो नौ सौ चौबीस आ जाए, तो ग्यारह का इसमें भाग दे दो, ग्यारह आठ अठासी, नवासी नब्बे इक्यानवे बानवे, चार बचा ग्यारह चौको चौवालीस, चौरासी का, तो चौरासी का गुणा ऊपर चौरासी का नीचे। दूसरी संख्या है हमारी एक बटे माइनस तीन, अब इसमें कितने का गुणा करेंगे तो तीन का हम भाग दे देंगे, तीन तिया नौ, दो में जाएगा नहीं, तीन अट्ठे चौबीस, तीन सौ आठ का, तो तीन सौ आठ का गुणा हमने ऊपर कर दिया, तीन सौ आठ का गुणा नीचे कर दिया। अब तीसरी संख्या है माइनस पाँच बटे सात, इसमें कितने का गुणा होगा तो सात का हम भाग दे देंगे, इसमें सात एकम सात, दो बचे बाईस हो गए, सात तिया इक्कीस, एक बचा सात दूनी चौदह, एक सौ बत्तीस आया तो एक सौ बत्तीस का गुणा ऊपर और एक सौ बत्तीस का गुणा नीचे हो गया, ठीक है। लास्ट में है माइनस तीन बटे चार, तो इसमें कितने का गुणा होगा तो चार का भाग दे दो, चार दूनी आठ, एक बचा चार तिया बारह, चार एकम चार, दो सौ इकतीस का, तो दो सौ इकतीस का गुणा हमने कर दिया, दो सौ इकतीस का नीचे भी गुणा कर दिया, ठीक है। अब देखो, अब हम इनका अब हम इनका गुणा कर देंगे और गुणा करके हम लोग लिख देंगे सिंपल सा। तो ये चार चौको सोलह की छः, हासिल लगा एक, आठ चौको बत्तीस और एक तैंतीस, माइनस बटे नीचे वही संख्या आएगी नौ सौ चौबीस गुणा करके। यहाँ पे देखो माइनस चिन्ह नीचे है, इसको भी हम ऊपर लिए जा रहे हैं। एक का गुणा होगा तीन सौ आठ में तो तीन सौ आठ ही आएगा, नौ सौ बटे में चौबीस। ऊपर पाँच का गुणा होगा पाँच दूनी दस की शून्य, हासिल लगा एक, पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह, हासिल लगा एक, पाँच एकम पाँच और एक छः, माइनस का चिन्ह बटे नौ सौ चौबीस। अंत में तीन का तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, माइनस का चिन्ह बटे नौ सौ चौबीस, ठीक है। सारी संख्याएं आ गई। अब यहाँ पे देखो कि सभी संख्याओं में हमारा माइनस चिन्ह भी लगा हुआ है, तो जब भी माइनस चिन्ह लग जाता है तो सबसे बड़ी संख्या सबसे छोटी हो जाती है और सबसे छोटी संख्या सबसे बड़ी हो जाती है। उदाहरण के तौर पर माइनस दस और माइनस पचास, तो वैसे तो पचास बड़ा है, ठीक है, लेकिन चूंकि माइनस चिन्ह लग गया तो माइनस पचास मतलब इसके पास पचास रुपये उधार है और इसके दस रुपये उधार है, तो जिसके पास पचास रुपये उधार है वो ज़्यादा छोटा हुआ, जिसके पास दस रुपये उधार है वो बड़ा हुआ, इसके पास कम उधारी है तो माइनस दस हमारी बड़ी हो जाएगी, माइनस पचास हमारी छोटी हो जाएगी, जबकि पचास बड़ा है दस छोटा है। वही काम यहाँ पे, तो हम जो है सबसे बड़ी संख्या पहले लिखेंगे, तो इसका मतलब माइनस में जो सबसे कम हो, तो माइनस में सबसे कम ये है, तो लिख देंगे, पहले तो हम लिख दें अवरोही क्रम में लिखने पर सबसे पहले हमारा आएगा माइनस तीन सौ आठ बटे नौ सौ चौबीस, उसके बाद तीन सौ छत्तीस माइनस के माइनस तीन सौ छत्तीस बटे नौ सौ चौबीस, उसके बाद छः सौ साठ माइनस छः सौ साठ बटे नौ सौ चौबीस और अंत में माइनस छः सौ तिरानवे बटे नौ सौ चौबीस। अब इनकी संगत संख्या कौन सी थी, तो तीन सौ आठ के संगत थी एक बटे माइनस तीन, एक बटे माइनस तीन सबसे बड़ी है, उससे छोटी है तीन सौ छत्तीस वाली यानी माइनस चार बटे ग्यारह, उससे छोटी है छः सौ साठ वाली यानी माइनस पाँच बटे सात और अंत में छः सौ तिरानवे वाली यानी माइनस तीन बटे चार। तो बच्चों देखा आपने, इस प्रकार से हमें इन दी गई संख्याओं का अवरोही क्रम पता चल चुका है और उम्मीद करते हैं आप लोगों ने इसको समझ लिया होगा। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न गा पर। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर तीसरे के गा में जो संख्याएं दी गई हैं वो है हमारी पाँच बटे माइनस नौ, माइनस सात बटे बारह, सात बटे माइनस अठारह और माइनस दो बटे तीन। इनको भी अवरोही क्रम में लिखना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अब तो आप लोगों को याद हो गया होगा, हर का क्या लेंगे, लासा लेने पर। तो देखो हर में कौन कौन सी संख्याएं हैं, तो सबसे पहले है नौ, नौ के बाद है बारह, बारह के बाद है अठारह और उसके बाद है तीन। तो नौ के गुणनखंड होंगे तीन गुणे तीन, तीन तिया नौ, बारह के तीन दूनी छः दूनी बारह, अठारह के तीन तिया नौ दूनी अठारह। नीचे संख्या जब लिखेंगे तब एक बार फिर से आपको बता दें, कक्षा पाँच में भी आपने पढ़ा होगा, लासा लेते समय समान संख्या के नीचे वही संख्या लिखते हैं। अगर तीन है तो तीन के ही नीचे तीन लिखेंगे, दो है तो दो के नीचे दो ही लिखेंगे, नहीं तो नहीं लिखेंगे, उसको आगे लिख देंगे। ठीक है, अब तीन है अंत में तो तीन एकम तीन, तो तीन और एक हम लिखेंगे आगे। ठीक है, अब हम इनका जो है नीचे सब संख्याओं को लिख देंगे। तो ये आ गई तीन, ये आ गई तीन, ये आ गई दो, ये आ गई दो और अंत में एक। इन सबका आपस में कर देंगे गुणा। तो ये आ गया तीन तिया नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस एकम छत्तीस। छोटी संख्या है पिछले दो प्रश्नों की अपेक्षा। तो छत्तीस लाने के लिए अब देखो इधर है पाँच बटे माइनस नौ, तो छत्तीस लाने के लिए नौ चौको छत्तीस, चार का गुणा नीचे करेंगे चार का ऊपर। फिर है माइनस सात बटे बारह, बारह से छत्तीस लाने के लिए बारह तिया छत्तीस, तीन का गुणा करेंगे। उसके बाद है सात बटे माइनस अठारह, अठारह से छत्तीस लाने के लिए अठारह दूनी छत्तीस, दो का। उसके बाद है माइनस दो बटे तीन, और तीन से छत्तीस लाने के लिए तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, यानी बारह का गुणा करेंगे ऊपर नीचे। ठीक है, कर देते हैं गुणा। माइनस चिन्ह नीचे है, इसको हम लोग हम इसको हम लोग ऊपर ले जाएंगे। तो माइनस पाँच चौको बीस बटे नौ चौको छत्तीस, माइनस सात तिया इक्कीस बटे बारह तिया छत्तीस, माइनस चिन्ह फिर से ऊपर सात दूनी चौदह बटे अठारह दूनी छत्तीस, और ये भी माइनस बारह दूनी चौबीस बटे बारह तिया छत्तीस। ठीक है, अब हम लिख देंगे अतः अवरोही क्रम में लिखने पर, तो इसमें भी माइनस का चिन्ह लगा हुआ है, इसका मतलब जो अंश में बड़ी संख्या होगी वो छोटी हो जाएगी, जो छोटी संख्या होगी वो बड़ी हो जाएगी। तो पहले हमें बड़ी संख्या लिखनी है, यानी अंश में हम देखेंगे छोटी संख्या कौन सी है, तो माइनस चौदह, ये चूंकि माइनस चिन्ह लगा है इसलिए ये सबसे बड़ी हो जाएगी, तो हम लिख देंगे माइनस चौदह बटे छत्तीस। अब माइनस चौदह से थोड़ी बड़ी माइनस बीस बटे छत्तीस, उसके बाद बीस के बाद माइनस इक्कीस बटे छत्तीस और उसके बाद माइनस चौबीस बटे छत्तीस। अब माइनस चौदह की संगत तीसरी है ना, ये सात बटे माइनस अठारह, बीस ये पहली वाली है यानी पाँच बटे माइनस नौ, उसके बाद इक्कीस यानी दूसरी वाली संख्या है माइनस सात बटे बारह और अंत में चौथी वाली है माइनस दो बटे तीन। तो बच्चों इस प्रकार से देखा आपने कि जो भी हमें परिमेय संख्याएं दी गई थी उनको हम लोगों ने अवरोही क्रम में लिख दिया है। उम्मीद करते हैं आप लोग इसको समझ गए होंगे और अपनी कॉपी पे इसको बिना देखे लगा सकते हैं। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अंतिम प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन के घा पर। तो बच्चों प्रश्न नंबर तीसरे के घा में जो संख्याएं दी गई हैं वो है माइनस तीन बटे चार, पाँच बटे माइनस बारह, माइनस सात बटे सोलह और नौ बटे माइनस चौबीस। यहाँ पे भी माइनस चिन्ह लगे हुए हैं। सबसे पहला काम हम करेंगे कि हर संख्याओं का क्या लेंगे, लासा लेने पर। आप लोग भी निकालो और देखते हैं कि कौन पहले लासा निकाल लेगा। संख्याएं दी गई हैं, पहली है चार हर में, उसके बाद है बारह, उसके बाद है सोलह और उसके बाद है चौबीस। चार के गुणनखंड होंगे दो दूनी चार, बारह के दो दूनी चार तिया बारह, सोलह के होंगे दो दूनी चार, अब तीन के नीचे दो नहीं लिखेंगे, दो आगे लिखेंगे, दूनी आठ दूनी सोलह, चौबीस दो दूनी चार तिया बारह दूनी चौबीस। ठीक है, नीचे आएगा दो दो तीन दो और दो, सभी का आपस में गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा दो दूनी चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस हमारा आ गया लासा। अब हम लोग जो है गुणा कर देंगे तो माइनस तीन बटे चार में हम कितने का गुणा करेंगे अड़तालीस के लिए, बारह चौको अड़तालीस, चार एकम चार, चार दूनी आठ, बारह बार जाएगा भाग, तो बारह का गुणा ऊपर और नीचे कर दिया। उसके बाद पाँच बटे माइनस बारह और बारह चौको अड़तालीस, तो चार का गुणा ऊपर नीचे करना पड़ेगा। इधर है माइनस सात बटे सोलह, तो सोलह तिया अड़तालीस, तीन बार भाग गया तो तीन का गुणा ऊपर नीचे करेंगे। उसके बाद है नौ बटे माइनस चौबीस, तो चौबीस का अड़तालीस में चौबीस दूनी अड़तालीस, दो बार जाएगा तो दो का गुणा ऊपर और नीचे करेंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या आएगा, बारह तिया छत्तीस माइनस छत्तीस बटे बारह चौको अड़तालीस, ये माइनस चिन्ह ऊपर जाएगा, पाँच चौको बीस बटे बारह चौको अड़तालीस, ये माइनस सात तिया इक्कीस बटे सोलह तिया अड़तालीस, और ये माइनस चिन्ह ऊपर नौ दूनी अठारह बटे चौबीस दूनी अड़तालीस। ठीक है, अब वही काम हम लोग करेंगे कि जो संख्या अंश में सबसे छोटी होगी वो हमारी बड़ी संख्या होगी, क्योंकि माइनस का चिन्ह लगा हुआ है। तो सबसे छोटी है ये, यानी तो ये माइनस अठारह बटे अड़तालीस पहले आएगा, उसके बाद अठारह के बाद है बीस, माइनस बीस बटे अड़तालीस, उसके बाद माइनस इक्कीस बटे अड़तालीस और अंत में है माइनस छत्तीस बटे अड़तालीस। अब हम इनके यहाँ पे हम लिख देंगे अवरोही क्रम। ठीक है, तो अब हम लोग इनकी संगत जो संख्या है उनको लिख देंगे। माइनस अठारह चौथी वाली यानी नौ बटे माइनस चौबीस, उसके बाद बीस वाली ये दूसरी है पाँच बटे माइनस बारह, उसके बाद इक्कीस वाली ये तीसरी है माइनस सात बटे सोलह, और उसके बाद छत्तीस वाली ये संख्या है पहली यानी माइनस तीन बटे चार। तो इस प्रकार से बच्चों आपने देखा कि जो भी परिमेय संख्याएं हमें दी गई थी उनको हमने अवरोही क्रम में लिख दिया है और उम्मीद करते हैं आप लोगों ने भी इन प्रश्नों को लगा लिया होगा, समझ लिया होगा। और इसी प्रश्न के साथ हमारी ये एक्सरसाइज और ये इकाई कंप्लीट होती है। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो और ये एक्सरसाइज समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।